टू डीजी के बारे में दो तीन एहम बातें बतानी है DRDO के इनमास नुक्लियर सेंटर ने इसको खोश के निकाला कि वाइरस के रेप्लिकिशन मदद करेगी किस तरह से लेना है सबसे पहले तो इस टैंडर ओफ केर जो अभी चल ला है साथ में जो दवाईयां चल ले जैसे डाइबिटीज के रोगी की डाइबिटीज की दबा, बीपी की रोगी की बीपी की दबा, हर्ट के रोगी की हर्ट की दबा न हो तो बहतर है यह एक सैसे फॉर्म में पाउडर फॉर्म में यह दवा होगी जैसे आम गुलकोज का पाउडर आप देखते हैं उसको पानी में मिलाके और डिजॉल्व करके अंडर मेडिकल केर ही लेना है इसको ओवर दे काउंटर खरीद के नहीं लेना है मेडिकल केर ले और जैसा इंप्रोव्मेंट होगा उसके हिसाब से डॉक्टर डिसाइड करेंगे तीन दिन के लिए पास दिन के लिए साथ दिन के लिए कितने दिन के लिए खोराक आपको दी जाएगी टू डी जी इंस टू डी ऑक्सी डी ग्लुकोज ये एक दवा के रूप में कारगर साबित हो रही है जो कोरोना से संक्रमित मरीजियों को कोविड नैंटीन के इलाज के लिए डियाइडियों ने जिसकी एक संस्था है डियाइडियों के अंदर इनमास पतलब नुक्लियर मे दियाते इसके ट्राइल शुरू हो गए और अब देखा गया ट्राइल में अच्छे रिजल्ट आये हैं अच्छे रिजल्ट से मतलब है कि कोरोना के मरीज जिनमें टू डी जी दवा दी गई वो तीन से चार दिन पहले रिकवर हुए और ऑक्सीजन पे निर्वरता ऐसे मरी प्रोटीन सिंगल स्टेंडर आरेन वाइरस से न तो जीवित होता है नम्रित होता है यह हुमन सेल में जब जाता है तब इसके रिप्लिकेशन शुरू होते हैं रिप्लिकेशन के दर्मियान ही यह फेफडे के टिशू को डामेज करने लगता है टू डियोक्सी ग्लुकोज एक ग्लुकोज का एनलॉग है और यह जब सेल के अंदर जाएगा तो वाइरस को चक्मा देता है ऐसा महसूस करता है वाइरस की ग्लुकोज आ गया और उसको लेने के लिए जैसे लेता है तो वाइरस का रिकीशन बंद हो जाता है मतलब वाइरस फर्दर ग्रो यह नहीं कर पाता है और आगे के फेफ़डे के टिशु को डामेज करना बंद कर देता है ऐसे ही हिलिंग चालू हो जाती है बाड़ी अपने सेल्फ रिकवरी करने लगती है ऑक्सियन पिंद्र भरता कम होती है और मरीज रिकवर कर सकता है यह कोई नया मॉलीकुल नहीं है तू डोक्णी ग्लुकोच जैसा मैंने बता है यह निलोग है इसको पैचली टैकलीस के सथ अटाइच किया गया औरποιेजू को दिया गया तो इस केमों थरफी पाषली डैकली केमों फिहीं हो इसका केमों खुधिये हैं इसका सा क्रमा पकतांभी और काचलीक एँत अंतर सिर् सिर्फ COVID-19 के अलाज में सिर्फ और सिर्फ का आरगर नहीं होगी, मतलब स्टेंडर ओफ केर जो है जिसमें ऑक्सिजन थेरपी है, स्ट्रो आइड है, जरूत पढ़ने पे या जो भी ट्रीटमें स्टेंडर ओफ केर चला उसके साथ जंक ट्रीटमेंट में दिया जाएगा, फर इस दबा के उपर फिर से काला बजारी, इस दबा के लिए अफरा तफरी और मुनाफा खोरी नहीं होनी चाहिए, धीरज रखें, मेडिकल साइंस एवाल्विंग साइंस है, जैसे जैसे समय समय पे चीज़े निकलती है, आपको बताया जाएगा.